सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ रेंग चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हेल्थ टॉपिक्स एंड मेडिकल रिलेटेड वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए नमस्का दोस्तो मैं हूँ अरेश्पटेल और आप देख रहे हैं हेल्थ रेंग चैनल आज मैं आपको दोस्तो आमला के हेल्थ बेनिफिट्स कौन से है उसके बारे में पूरी जान करी दूँगा तो इस वीडियो को एंट तक देखते रहे हैं और आमला के जो हेल्थ बेनिफिट्स है जो हमारे सहत के लिए एकदम फायदे मन्दे ऐसे कुछ बेनिफिट्स है जो आपको जानना जरूरी हो तो चली शुरू करते हैं बात करते हैं दूस्तो आमला की तो आमला भी अन्य कुछ प्रकुरूती के दिये हुए अक्तवफों की तरफ हमारे लिए गुनों की खाने और आरुईद में भी आमला अपना एक स्थान rhखता है समस्या चाहे कैसे भी हो जैसे बाल जड़ रहे हो या आखों की कमजोरी की बात हो आप कई तरह की सारी उर्क समस्या आमले से ठिक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आमले के बारे में पूरी जानकरी लेते हैं तो आमले को कई तरह से इस्तमाल किया जा सकता है जैसे कि कच्चे आमले का उपयोग किया जा सकता है या इसे सुखा कर भी इस्तमाल किया जा सकता है और इसका जूस भी इस्तमाल किया जा सकता है यह आसानी से उपलब्द भी होता है और साथ ही इसमें किसी तरह के केमिकल नहीं मिले होते हैं इसलिए आपके स्वास्ते के लिए यह कई अधिक बेनिफिट्स देता है और इसमें आपको उसी तरह के बेनिफिट्स मिलते हैं जो आमला के चुरान में मिलते हैं ठीके देशतो तुम बाद करता हूँ, चुरण कैसे बना जा सकता है मैं अपने गर पर हम हम इसे बना सकते हैं उसके लिए तो पर रही ओन रहा हना सकते हैं तो नंबे समय तक शक्लू है Doe Ya, तिन दिन के लिए इसे दूप में सुखा दे और इसके बाद सुखे आमले इस्तिमाल के लिए तियार हैं क्योंकि दूप में रखने पर नमी खत्म हो जा दिये जिसके बाद आमले को अधिक समय तक उपयोग किया जा सकता है अब दूस्तों बात करते हैं उसके हेल्थ बेनिफिट्स की तो विडामिन सी का बहुत अच्छा स्तरोत है और आप बड़े आराम से अपने सरीर के लिए आमले से विडामिन सी की कमी पुरी कर सकते हैं उसके बाद में दूस्तों मूँ के छालो के लिए आमले का उपयोग होता है अगर आप मूँ के छालो से परिशान है तो बड़े आमले का सेवन कीजिए और आमले का जूस इसके लिए सरोतम होता है इसके लिए आमले के जूस को आदे कप पानी के साथ मिक्स करिए और उसे वजना कुला कीजिए, निस्तिति आपको इससे फाइदा होगा। उसके बाद में अगर आप तनाविया किसी और वज़ा से निंद नहीं आने की समस्या से परिशान है, तो आपको बता दे के आवले का सेवन आपके इस परिशानी को दूर कर सकता है। आखों की जोती के लिए तो आवले से बहतर कुछ भी नहीं है क्योंकि आखों की बीमारे के लिए चस्मे को हटाने में आवला सबसे अधिक बेनिफिट्स परिदान करता है। और किसी भी रूप में आपका इसका सेवन कर सकते हैं जबकि आवले का रस इसमें सबसे अधिक लापदायक है। उसके बाद में दूस्तों आजकल की दिन चर्या ऐसी है कि हम बहुत बार तनाव से बचने के लिए सराब और सेहत के लिए दवाईयों का इस्तमाल करते हैं। जो शरीर में बहुत सारे अंचाहे ततों को बर देती है। और आवले का सेवन से आप बड़ी आसानी से अपने शरीर से उन ततों को बाहर कर सकते हैं। क्योंकि आवला आपके लिवर और ब्लेडर को सही तरी से काम करने में मदद करता है। इसके लिए आप रोजाना सुबह खाली पेट आवले को रसका उप्योग कर सकते हैं। आवले को दैनिक जीवन में उप्योग करने से यह आपके पेट के अंदर एसीड के लेवल को कंट्रोल करता है। जिसकी वजह से आपकी पाचंग शमता भी बढ़ जाती है। आवले के सेवन आपके मेटाबोलिजम में भी सुधार करता है और इससे मोटापे को भी कंट्रोल करने में मदद मिलती है। क्योंकि जितना आपका मेटाबोलिजम मजबूत होता है उतना ही आपको वजन कम करने में साहता होती है। इसलिए जो लोग मोटापे को कम करना चाहते हैं उन्हें आमले को अपना सबसे अच्छा दोस्त बना लेना चाहिए आमले का सेवन आपकी रोग प्रतिरोधक शमता को अच्छी खासे स्तर को बढ़ा देता है जिससे आपको छोटे मोटे रोगों से बचने की ख्षमता में व्रति होती है बालों के लिए भी आमले अक्तम माना गया है आमले का सेवन आपके बालों के लिए वरदान हो सकता है क्योंकि आमले के प्रयोग से आप अपने बालों को सहतमन्द बना सकते हैं और गंजेपन और बालों में सफेद होने और कई अन्य समस्याओं को भी कंट्रॉल कर सकते हैं तो इसके साथ आमले सांस के रोगों प्रजनुक शमता को बढ़ाने और पेट की गैस की समस्याओं में आपके लिए वरदान होता है तो यह हैं आमले की जड़ी कुछ खास बातें और इस वीडियो को जरूर सेर करें किसी भी एक वाटसप ग्रूप पर इसे आप सेर कर सकते हैं ताकि आपके डोस्त इस वीडियो को देखकर कुछ जान सके कुछ सीख सके और हमारे चैनल के साथ बने रहे हैं और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि इसे